Hello everyone, welcome to my channel उबा हुआ को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की वीडियो में जानेंगे तो शुरू करते हैं उबा हुआ को इंग्लिश में बोड या ब्लेज कहते हैं बोड या ब्लेज एक एक्जांपल से समझता है इसे एक्जांपल I am feeling bored after the lecture या बोड का मतलब है उबा हुआ उधरन मैं व्याक्जांपल के बाद उबा हुआ महसूस कर रहा हूँ इसी एक साथ आज के वीडियो में इतना ही थैंक यू सो मुच फॉर वाचिंग माई वीडियो